हेलो बच्चों, my name is Ajit Kumar और AK SCIENCE CLASSES में आपका स्वागत है। जैसा कि बच्चों आप लोग देख रहे होंगे स्क्रीन पे mathematics class twelfth calculus application of derivative, और आपको पता होगा बच्चों हमने एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में Maxima एंड Minima स्टार्ट किया था। तो आज हमारा Maxima और Minima के ऊपर तीसरा सेशन है, तीसरा पार्ट है। इसके पहले हमने ऑलरेडी दो क्लासेस ले लिया है। आज हमारा Maxima Minima के ऊपर तीसरा सेशन है। प्रीवियस क्लासेस में हमने बोर्ड एग्जाम्स में जो मेथड यूज होता है Maxima Minima को बनाने के लिए, वो मेथड हमने स्टार्ट किया था, that is second derivative method. Okay, तो हमने टाइप वन का क्वेश्चन में एक क्वेश्चन करवा दिया था। आज हम लोग टाइप वन का ही क्वेश्चन करेंगे सेकंड क्वेश्चन से। चलिए, तो हम लोग टाइप वन का क्वेश्चन कर रहे हैं, क्वेश्चन नंबर टू। कल हमने एक क्वेश्चन किया था, अब उसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। ओके, चलिए, find the local maxima and local minima, find the local maxima and local minima of given function, of given function f of x is equal to, f of x is equal to minus 3 by 4 into x पर power 4 minus 8 x cube minus 45 by 2 into x square plus 100। तो हाँ बच्चों, ये हमारा फंक्शन गिवन है। ये हमारा क्या गिवन है बेटा? ये हमारा फंक्शन गिवन है और हमें इसमें लोकल Maxima और लोकल Minima फाइंड आउट करना है। अब ये लोकल Maxima लोकल Minima क्या होता है, ये ऑलरेडी हमने पार्ट वन वाले, अ, लाइव सेशन में ऑलरेडी हमने करवा चुका है। लोकल Maxima कब आता है? जब एक से ज्यादा क्रिटिकल पॉइंट हो या जब एक से ज्यादा Maxima हो, तब Maxima को हम लोग Maxima ना बोलकर लोकल Maxima बोलते हैं। और जब एक से ज्यादा Minima हो या फिर एक से ज्यादा क्रिटिकल पॉइंट हो तो उस सिचुएशन में हम लोग Minima को लोकल Minima बोलते हैं। क्लियर है? चलिए, तो इनका हम लोग सॉल्यूशन देखेंगे। आपको मालूम ही है हम लोग को स्टेप मालूम है कि हम लोग कैसे कैसे इनका सॉल्यूशन करेंगे। तो सबसे पहला हमारा काम क्या होता है बेटा? तो सबसे पहला काम हमारा होता है एफ डैश एक्स निकालना। क्लियर है? चलिए, तो सबसे पहला काम हमारा क्या होगा? एफ डैश एक्स को कैलकुलेट करना। एफ डैश एक्स को कैलकुलेट करना। क्लियर है? चलिए, तो हम लोग एफ डैश एक्स को कैलकुलेट करेंगे। तो एफ ऑफ एक्स हमारा गिवन है, हम लोग एफ डैश एक्स को कैलकुलेट करेंगे। तो चलिए, एफ ऑफ एक्स गिवन है, हम लोग एफ डैश एक्स निकालते हैं। तो चलिए, इनका पहले डेरिवेटिव निकालिए। तो एक्स पर पावर फोर का डेरिवेटिव फोर एक्स क्यूब, तो पहले से इंटू में क्या है minus three by four into x पर पावर फोर का derivative four into x cube minus, ये क्या था, माइनस या प्लस था, ये माइनस था, हाँ, minus eight into x cube का derivative three x square minus forty five by two into x square का डेरिवेटिव टू एक्स और हंड्रेड का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा जीरो, क्योंकि अकेला कांस्टेंट है और कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या होता है जीरो होता है। देखो यहां से फोर से फोर कट गया बेटा और यहां से टू से टू कट गया, जो बचा उनको आप लोग लिख दो। तो f dash x is equal to minus three x cube minus आठ या चौबीस एक्स स्क्वायर और ये हो जाएगा माइनस पैंतालीस। अब आप लोग क्या करो, अब आपका अगला स्टेप क्या होता है बेटा, स्क्रीनशॉट लेते चलना या वीडियो पॉज करके लिखते चलना। तो चलिए स्क्रीनशॉट भी साथ साथ में लेते चलना। अब अगला स्टेप हमारा क्या होता है, क्रिटिकल पॉइंट निकालना। क्या निकालना होता है, क्रिटिकल पॉइंट को हम लोग फाइंड करेंगे, क्रिटिकल पॉइंट निकालना होता है। अगला काम क्या होता है हमारा, क्रिटिकल पॉइंट निकालना। क्रिटिकल पॉइंट कैसे निकालते हैं, एफ डैश एक्स को जीरो को इक्वल कर देते हैं तो हमारा critical point, all possible critical point निकल जाएगा। तो एफ डैश एक्स क्या आ गया बेटा, एफ डैश एक्स आ गया मेरा minus three x square minus twenty four x square minus forty five is equal to zero. अब एक काम करो, आप लिखते चलना आप लोग, एक काम करो कि माइनस थ्री कॉमन ले लो। तो जब माइनस थ्री कॉमन लेंगे तो ये प्लस में एक्स स्क्वायर बचेगा और ये प्लस में आठ एक्स स्क्वायर बचेगा और ये प्लस में पंद्रह या पैंतालीस पंद्रह बचेगा। क्लियर है? Is equal to zero, is equal to zero. Okay, चलिए अब हम लोग आगे कैलकुलेट करेंगे। माइनस थ्री इसके जब नीचे चला जाएगा तो ये जीरो हो जाएगा, तो हमारा क्या बचेगा बेटा, हमारा बचेगा x square plus eight x square, sorry यहां क्या आ गया, एक सेकेंड, एक सेकेंड, कुछ मिस्टेक हुआ है क्या? हाँ कुछ मिस्टेक्स हुआ है। यहाँ पर एक्स क्यू है, यहाँ पर एक्स क्यू है बेटा, एक्स क्यू, और हमने क्या दे दिया है गलती से, एक्स स्क्वायर, तो इसको आप एक्स क्यू कर लेना। तो चलिए यहाँ पर एक्स क्यू, यहाँ पर भी एक्स क्यू हो गया। चलिए तो यहाँ पर क्या आ गया बेटा, यहाँ पर भी हमारा क्या आ जाएगा, यहाँ पर भी हमारा एक्स क्यू आ जाएगा। क्या आ जाएगा, एक्स क्यू। तो x cube plus eight x square plus fifteen is equal to zero. Clear है, ये आ गया ना, क्लियर है। अब हम लोग यहां से क्या करेंगे, अब हम लोग यहां से करेंगे क्या, अच्छा यहां भी कुछ हमारा शायद मिस्टेक हुआ है। देखो पैंतालीस एक्स, यहां देखो एक्स छूट गया है, यहां एक्स छूट गया है बेटा, एक्स छूट गया है, एक्स छूट गया है, तो एक्स यहां पर हम लोग लगा लेंगे। देखो ना पैंतालीस एक्स मिस्टेक से हमने ध्यान नहीं दिया, यहाँ एक्स छूटा हुआ है, तो एक्स लगा लेना, तो इंटू पैंतालीस एक्स और यहाँ भी पैंतालीस एक्स और यहाँ पर माइनस थ्री कॉमन लेंगे तो फिफ्टीन एक्स आ जाएगा, तो यहाँ पर भी हमारा क्या आ जाएगा, फिफ्टीन एक्स। क्लियर है, गलती से छूट गया था। अब एक और काम करो, इनको क्वाड्रेटिक इक्वेशन में बनाओ। इनको क्वाड्रेटिक इक्वेशन में बनाने के लिए आपका क्या करो, एक्स फिर से कॉमन ले लो, तो एक्स तीनों में कॉमन लेंगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर और ये बच जाएगा प्लस एट एक्स और ये बच जाएगा पंद्रह एक्स में एक्स कॉमन आ गया तो पंद्रह बचेगा, इज इक्वल टू जीरो। अब आप लोग क्या करो, क्वाड्रेटिक इक्वेशन को तोड़ो, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन को जब हम ब्रेक करेंगे तो हमारा दो फैक्टर मिलेगा। चलिए हम साइड में ब्रेक कर देते हैं, साइड में हम लोग ब्रेक कर देते हैं, जैसे x square plus eight x, आप चाहें बोर्ड एग्जाम में साथ साथ में कर लें, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। इनका क्वाड्रेटिक इक्वेशन निकालो तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस कैसे लिख सकते हैं, पांच या पंद्रह, yes five x plus three x और प्लस फिफ्टीन। तो यहां से हो जाएगा एक्स कॉमन ले लेंगे तो एक्स प्लस फाइव और यहां से तीन कॉमन ले लेंगे तो एक्स प्लस फाइव। तो यहां पर हमें दो फैक्टर मिल गया, x plus five into x plus three. चलिए तो इसका क्वाड्रेटिक क्वाड्रेटिक इक्वेशन का हमने इसका फैक्टर बना लिया। क्या आ गया बेटा फैक्टर, फैक्टर आ गया, एक फैक्टर आ गया एक्स प्लस फाइव और इंटू दूसरा फैक्टर आ गया एक्स प्लस थ्री। ये चाहें आप लोग साथ साथ कर लें, क्वाड्रेटिक इक्वेशन को तोड़ लें, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। ओके चलिए अब यहाँ से देखा जाए तो तीन फैक्टर मिला, तीन फैक्टर मिला, तीनों फैक्टर को बारी बारी से हम लोग जीरो के इक्वल करेंगे। तो पहला फैक्टर हमारा कौन हो गया ये, तो x बराबर जीरो, तो एक क्रिटिकल पॉइंट हमारा क्या मिल गया बेटा, एक क्रिटिकल पॉइंट हमारा मिल गया x बराबर जीरो। दूसरा क्रिटिकल पॉइंट निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें करना पड़ेगा x प्लस फाइव को जीरो के इक्वल, तो यहां से x बराबर माइनस फाइव मिल गया। और तीसरा फैक्टर को हमको जीरो के इक्वल करना होगा, तो x plus three is equal to zero, तो यहां से x बराबर माइनस फाइव। तो हाँ बच्चों, हमें तीन क्रिटिकल पॉइंट मिल गया। पहला क्रिटिकल पॉइंट क्या मिला, x बराबर जीरो। दूसरा क्रिटिकल पॉइंट क्या मिला, x बराबर माइनस फाइव, और ती, और तीसरा, ओहो, यहां पर x बराबर माइनस थ्री आएगा ना, x बराबर माइनस थ्री, अरे x plus three is equal to zero, तो x बराबर माइनस थ्री। तीसरा क्रिटिकल पॉइंट क्या मिल गया, x बराबर माइनस थ्री। तो हमारा क्रिटिकल पॉइंट क्या क्या मिल गया बेटा, हमारा क्रिटिकल पॉइंट यहां से मिल गया, क्रिटिकल पॉइंट हमें यहां से क्या मिल गया, तो क्रिटिकल पॉइंट हमें मिल गया यहां से x बराबर zero comma minus five comma minus three, ये तीन हमारा क्रिटिकल पॉइंट मिल गया। अब हम तीनों पॉइंट पर बारी बारी से चेक करेंगे कि ये पॉइंट पर जैसे जीरो पर Maxima मिलेगा कि Minima मिलेगा, माइनस फाइव पर Maxima मिलेगा कि Minima मिलेगा, माइनस थ्री पर Maxima मिलेगा कि Minima मिलेगा। इसको हम लोग क्या करेंगे, हम लोग चेक करेंगे, तीनों पॉइंट पर चेक करेंगे, जितना भी क्रिटिकल पॉइंट मिलेगा सभी क्रिटिकल पॉइंट पर हम लोग चेक करेंगे। ओके, तो तीन क्रिटिकल पॉइंट मिला है तो हमें तीनों क्रिटिकल पॉइंट के ऊपर चेक करना होगा बारी बारी से। क्लियर है? तो चलिए, तो सबसे पहले आ, हम लोग आ, मान लेते हैं, चलो सबसे पहले हम लोग इनको आ, इन, आ, इंक्रीजिंग ऑर्डर में इनको सजा देते हैं। तो अगर हम रियल नंबर लाइन पर ले जाएं इनको, अगर हम रियल नंबर लाइन पर ले जाएं बेटा, तो इनका इंक्रीजिंग फॉर्म में अगर इनको सजाएं तो सबसे पहले हमारा क्या आएगा, सबसे छोटा माइनस फाइव, फिर इससे थोड़ा बड़ा माइनस थ्री और सबसे बड़ा हमारा जीरो। तो आप किसी पर भी चेक कर लो, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। ओके, चलिए हम पहले x बराबर जीरो पर चेक कर लेते हैं। ओके, तो चलिए इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, हमें f डबल डैश x निकालना होता है, सेकंड डेरिवेटिव निकालना होता है। तो चलिए यहां से हम लोग सेकंड डेरिवेटिव निकालेंगे। क्या निकालेंगे, सेकंड डेरिवेटिव, यानी हमें f डबल डैश x निकालना होगा। अब f डबल डैश x कैसे निकालेंगे, f डैश x जो मिला उनको हम दोबारा डिफ्रेंशिएट कर देंगे। तो f डैश x क्या मिला, तो ऊपर हमारा f डैश x मिला। देखो f डैश x हमारा क्या मिला, this is a f dash x, ये हमारा एफ डैश एक्स है ना बेटा, एफ डैश एक्स को हम दोबारा डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो देखना ये क्या है, minus three x cube minus twenty four x square minus forty five x. तो इनका जब हम लोग डबल डिफ्रेंशिएट करेंगे, इसको दोबारा डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आएगा, तो चलिए यहाँ पर हम लोग करते हैं एफ डबल डैश एक्स निकालते हैं। तो एफ डबल डैश एक्स निकालने के लिए हमें दोबारा डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, तो दोबारा डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा तो कैसे करेंगे हम लोग बेटा, ऊपर थोड़ा देख लेते हैं। चलिए तो माइनस थ्री एक्स क्यू का, तो माइनस तीन गुना एक्स क्यू का थ्री एक्स स्क्वायर, तो माइनस तीन तिया नौ x square minus nine x square. उसके बाद हमारा आ, क्या आ जाएगा, उसके बाद हमारा आ जाएगा माइनस चौबीस दूना अड़तालीस एक्स, एक्स स्क्वायर का टू एक्स और माइनस ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाई में तो चौबीस दूना अड़तालीस minus forty eight x, minus forty eight x. Clear हो गया। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं और उसके बाद क्या है, उसके बाद हमारा है पैंतालीस एक्स माइनस पैंतालीस एक्स, तो माइनस पैंतालीस एक्स का माइनस पैंतालीस हो जाएगा, माइनस पैंतालीस हो जाएगा। क्लियर है। चलिए ये हमने एफ डबल डैश एक्स निकाल दिया। अब यहां पर हम क्रिटिकल पॉइंट को पुट करेंगे। तो चलिए हम लोग पहले x बराबर एक्स वन रखते हैं और चलो एक्स वन को हमने मान लिया जीरो, पहला क्रिटिकल पॉइंट हमने जीरो मान लिया, पहला क्रिटिकल पॉइंट हमने जीरो मान लिया। ओके चलिए तो पहला क्रिटिकल पॉइंट मेरा जीरो हो गया, तो हम लोग पुट करेंगे इसको किस में, हम लोग एफ डबल डैश एक्स में पुट करेंगे। तो f double dash x one, x one की जगह क्या पुट कर रहे हैं, जीरो। चलिए तो जहां जहां एक्स है वहां वहां हम लोग क्या पुट करेंगे, जीरो। तो माइनस नाइन इंटू जीरो का square minus forty eight into zero और माइनस फोर्टी फाइव। इसका मतलब ये टर्म हमारा जीरो हो गया, ये टर्म हमारा जीरो हो गया, तो क्या मिला, माइनस फोर्टी फाइव मिला। अब तुम देख सकते हो कि यहां से f double dash, f double dash x one जो आया बेटा, ये हमारा माइनस फोर्टी फाइव आया, मतलब लेस देन जीरो आया। और जब लेस देन जीरो आता है तो हमारा पॉइंट ऑफ Maxima मिलता है। तो यहां पर हमें Maxima मिलेगा। क्या मिलेगा, Maxima मिलेगा। यानी x बराबर जीरो पर फंक्शन का मैक्सिमम वैल्यू मिलेगा, पॉइंट ऑफ Maxima मिलेगा। क्या मिलेगा, पॉइंट ऑफ Maxima. क्लियर है। चलिए अब हम लोग सेकंड पॉइंट पर चेक करते हैं। अब देखो क्वेश्चन में मैं मैक्सिमम वैल्यू नहीं पूछा था, अगर आपको क्वेश्चन में मैक्सिमम वैल्यू पूछता, also find the maximum value and minimum value of a function, तो आप निकाल सकते थे। आप x बराबर जीरो कहां रख देते, मेन फंक्शन में, मेन फ़ंक्शन में आप लोग क्या कर लेते? मेन फ़ंक्शन में आप लोग x बराबर ज़ीरो रख देते तो हमारा क्या मिल जाता? बाई मिनिमम मिल जाता। क्या मिल जाता? सॉरी बाई मैक्सिमम चूँकि x बराबर ज़ीरो पर हमें मैक्सिमम वैल्यू मिलेगा तो मैक्सिमम वैल्यू कितना मिलेगा? तो x बराबर ज़ीरो रखने पर f of x में x बराबर ज़ीरो रखने पर सोल्व करने पर जो भी आ जाता हंड्रेड आ जाता, देखो हंड्रेड आ जाता, ये भी ज़ीरो हो जाता, ये भी ज़ीरो हो जाता, ये भी ज़ीरो हो जाता, हंड्रेड आ जाता तो हमारा बाई मैक्सिमम क्या आ जाता? हंड्रेड आ जाता। पर वो निकालने नहीं बोला है तो हम नहीं निकालेंगे, निकालने बोलता तो जैसे बताएँ वैसे निकाल लेते हैं। अब हम लोग पुट करेंगे x बराबर एक्स टू, अब x2 हमने माइनस थ्री को माना, तो चलिए इसको पुट करेंगे f double dash x two बराबर माइनस थ्री। अब हम लोग जहाँ जहाँ बेटा, जहाँ जहाँ हमारा, जहाँ जहाँ हमारा, अब एक बात आपको हम शॉर्ट ट्रिक बताते हैं, एक बात हम आपको शॉर्ट ट्रिक बताते हैं। देखो वो वो आप बोर्ड एग्ज़ाम में मत करना, बोर्ड एग्ज़ाम में तो आप पूरे मेथड से बनाना, पर शॉर्ट ट्रिक क्या है, एक बात आपको शॉर्ट ट्रिक बता देते हैं कि अगर बच्चों आपका मान लेते हैं कि तीन क्रिटिकल पॉइंट आया और तीनों क्रिटिकल पॉइंट कंटिन्यू है, लगातार तीनों क्रिटिकल पॉइंट है, इसमें कोई भी क्रिटिकल पॉइंट गायब नहीं है, क्योंकि यही हमारा क्रिटिकल पॉइंट मिला। तो यदि तीन कॉन्जिक्यूटिव क्रिटिकल पॉइंट है, मतलब तीन कंटिन्यूअस क्रिटिकल पॉइंट है, तीन लगातार क्रिटिकल पॉइंट है, तो अगर किसी एक पॉइंट पर बेटा अगर मान लेते हैं कि Maxima आया था, चूँकि x बराबर ज़ीरो पर क्या आया था Maxima, तो बच्चों इसके पहले वाले पॉइंट पर Minima आएगा, Minima मिलेगा, क्या मिलेगा? Minima. और फिर इसके और पहले वाले पॉइंट पर Maxima मिलेगा, मतलब अल्टरनेट मिलता है। अल्टरनेट मिलता है कहने का मतलब क्या कि दो लगातार Maxima कभी नहीं मिल सकता है और ना ही दो लगातार Minima कभी मिल सकता है, ये हमेशा याद रखना। Maxima Minima वाले चैप्टर में किसी भी क्वेश्चन में बच्चों कभी भी ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं मिलेगा जिसमें दो लगातार क्रिटिकल पॉइंट पर या तो Maxima हो जाए या दो लगातार क्रिटिकल पॉइंट पर या तो Minima हो जाए। जब भी मिलेगा अल्टरनेट मिलेगा। अगर एक पॉइंट पर दो लगातार पॉइंट है तो एक पॉइंट पर अगर Maxima मिला है तो अगले पॉइंट पर जरूर Minima ही मिलेगा, और अगर तीन लगातार पॉइंट है तो एक पॉइंट पर Maxima मिला तो अगले पॉइंट पर Minima मिलेगा और अगले पॉइंट पर Maxima मिलेगा। ये कब ऐसा पॉसिबल है? जब तीनों क्रिटिकल पॉइंट लगातार हो, जब तीनों क्रिटिकल पॉइंट लगातार हो, बीच में क्रिटिकल पॉइंट गायब नहीं हो। तो यहाँ पर वही चीज है ना, ये लगातार क्रिटिकल पॉइंट है ना, ये क्या है, ये लगातार तीन क्रिटिकल पॉइंट है। तो जीरो पर हमने चेक कर लिया कि Maxima मिला, तो इसके पहले जरूर हमारा Minima मिलेगा और इसके पहले जरूर हमारा Maxima मिलेगा। अगर सपोज कि x बराबर जीरो पर Minima मिलता तो इस माइनस तीन पर Maxima मिलता और फिर माइनस पांच पर Minima मिलता, पर हमारा जीरो पर क्या मिला, हमारा X बराबर ज़ीरो पर क्या मिला? X बराबर ज़ीरो पर Maxima मिला। तो x बराबर माइनस तीन पर इसके जस्ट पहले वाले पर Minima और इसके पहले वाले पर Maxima. ये कब ऐसा आप काम करोगे? जब आपको ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन दिया हो। लेकिन ये क्वेश्चन अगर टू या फाइव मार्क्स में पूछा गया होगा बोर्ड एग्ज़ाम में तो फिर आपको आ, पूरे मेथड से बनाना होगा मतलब तीनों पॉइंट पर चेक करना होगा। तो ये तो हमने शॉर्ट ट्रिक बता दिया। अब देखते हैं कि माइनस तीन पर Minima मिलता है कि नहीं मिलता है। चलो देखते हैं माइनस तीन पर Minima मिलता है कि नहीं मिलता है। चलो तो जहाँ जहाँ एफ़ डबल डैश एक्स में एक्स से वहाँ माइनस तीन रखेंगे। तो चलिए एफ़ डबल डैश एक्स क्या है? एफ़ डबल डैश एक्स हमारा ये है, ये इसमें एक्स की जगह आप क्या रखोगे? माइनस तीन। तो माइनस नौ गुना माइनस तीन का square minus forty eight into three minus three sorry forty eight into minus three और माइनस फोर्टी फाइव। चलिए देखते हैं इसको। तो माइनस तीन का स्क्वायर नौ प्लस नौ नौ नमा इक्यासी माइनस इक्यासी और ये माइनस माइनस प्लस आठ तिया चौबीस, आठ तिया चौबीस के चार हाथ में दो, चार तिया बारह दो, चौदह। अरे हुआ ना, माइनस माइनस प्लस आठ तिया चौबीस के चार हाथ में दो और चार और दे, अह ये क्या हो गया, आठ तिया चौबीस के चार हाथ में दो और चार तिया बारह, बारह दो चौदह, वन फोर्टी फोर प्लस में और ये माइनस फोर्टी फाइव। अब तुम देखो कि इनको जब आप लोग कैलकुलेट करोगे तो क्या मिलेगा। इनको जब कैलकुलेट करोगे तो माइनस एट्टी वन और माइनस फोर्टी फाइव क्या हो जाएगा, आठ चार बारह माइनस में ही मिलेगा, आठ चार बारह और एक सौ छब्बीस माइनस में एक सौ छब्बीस मिलेगा और प्लस में वन फोर्टी फोर मिलेगा, प्लस में वन फोर्टी फोर मिलेगा, प्लस में हमारा क्या मिलेगा बेटा, प्लस में हमारा 144 मिलेगा। अब प्लस में 144 मिलेगा। अब 144 में 126 चला गया तो देखो तो 144 में 126 को माइनस कर दो तो 14 में से 6 गया 8, तीन यहाँ बचा, तीन में से दो गया एक और एक में से एक गया जीरो, अठारह बचा, प्लस में अठारह बचा। तो तुम देख सकते हो बेटा, तुम देख सकते हो कि f double dash, f double dash x two बराबर माइनस थ्री पर क्या मिला, अठारह। अठारह क्या होता है, पॉजिटिव होता है। क्या होता है, पॉजिटिव होता है। इसका मतलब ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा ग्रेटर देन जीरो हो गया। क्या हो गया, ग्रेटर देन जीरो। और ग्रेटर देन जीरो पर हमारा क्या मिलता है, Minima. तो हमने पहले ही तो बोला था बेटा कि x बराबर माइनस तीन पर Minima मिलेगा। देखो हम पहले ही लिख दिए थे x बराबर तीन पर Minima मिलेगा। देखो Minima आ गया ना x बराबर तीन पर। तो ये रूल है बेटा, ये रूल है। रूल क्या बोलता है कि अगर दो या दो से अधिक लगातार क्रिटिकल पॉइंट हो तो अगर किसी एक क्रिटिकल पॉइंट पर Maxima हो तो अगले क्रिटिकल पॉइंट पर Minima होगा और उसके अगले क्रिटिकल पॉइंट पर Maxima होगा, मतलब अल्टरनेट चलेगा। कभी भी दो लगातार क्रिटिकल पॉइंट पर दो Maxima एक साथ कभी नहीं आ सकता है, ना ही किसी दो लगातार क्रिटिकल पॉइंट पर दो लगातार मैक्स Minima आ सकता है। एक Maxima तो एक Minima, एक Maxima एक Minima. हाँ, दो लगातार Maxima और दो लगातार Minima कब आ सकता है? जब क्रिटिकल पॉइंट लगातार ना हो, बीच बीच में कहीं से भी दो क्रिटिकल पॉइंट उठा लिया गया होगा तो उस सिचुएशन में दो Maxima लगातार आ सकते हैं या दो Minima लगातार आ सकते हैं। पर अगर क्रिटिकल पॉइंट सभी का सभी क्रिटिकल पॉइंट लगातार हो, बीच में एक भी छूटा नहीं हो, तो फिर आपको कभी भी दो लगातार Maxima देखने को नहीं मिलेगा और ना ही दो लगातार Minima देखने को मिलेगा, जैसा कि आपको हमने कॉन्सेप्ट बता दिया। ओके, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब ये भी तय हो गया कि माइनस पांच पर Maxima मिलेगा, माइनस पांच पर क्या मिलेगा? Maxima, ये तय बात है। चलिए चेक कर लेते हैं, माइनस पांच पर क्या मिलेगा? Maxima, ये तो तय बात है। चलिए तो हम लोग क्या पुट करेंगे? हम लोग पुट करेंगे पुट x बराबर एक्स थ्री बराबर माइनस फाइव, किसमें? एफ डबल डैश एक्स में। तो f double dash x x three बराबर माइनस फाइव। अब जहां जहां बेटा एक्स है वहां वहां माइनस फाइव रखेंगे। चलिए रखिए, तो ये हो जाएगा क्या? ये हो जाएगा यहां से minus nine into minus five का whole square minus forty eight into minus five और माइनस फोर्टी फाइव का माइनस फोर्टी फाइव। कैलकुलेट करो बेटा, तो माइनस नाइन और माइनस पांच का स्क्वायर प्लस पच्चीस और माइनस माइनस प्लस, ये हो जाएगा आठ पच्चीस चालीस के जीरो हाथ में चार, पांचों का बीस और चार चौबीस, दो सौ चालीस प्लस में हो जाएगा ना। आठ पच्चीस चालीस के जीरो हाथ में चार, चार पच्चीस बीस और चार चौबीस प्लस में, और ये माइनस फोर्टी फाइव। अब तुम देखो बेटा, इनको सोल्व करोगे तो निगेटिव वैल्यू मिलेगा। देखो नौ पच्चीस पैंतालीस के पांच हाथ में चार, नौ दूना अठारह और चार बाईस, दो सौ पच्चीस माइनस में मिलेगा, पच्चीस नमा दो सौ पच्चीस माइनस में मिलेगा, और ये प्लस में टू फोर्टी मिलेगा और ये माइनस में फोर्टी फाइव मिलेगा। अब तुम देखना इसका वैल्यू निगेटिव में ही आने वाला है। माइनस दो सौ पच्चीस और माइनस पैंतालीस कितना हो जाएगा? तो पच्चीस और पांच तीस, तीस और चालीस सत्तर, माइनस दो सौ सत्तर, माइनस दो सौ सत्तर और प्लस दो सौ चालीस हमारा क्या मिलेगा, माइनस दो सौ सत्तर प्लस दो सौ चालीस माइनस थर्टी मिला। अब तुम देखो माइनस थर्टी हमारा निगेटिव वैल्यू आ गया, इसका मतलब f double dash x three बराबर माइनस फाइव हमारा लेस देन जीरो मिला, और लेस देन जीरो पर क्या होता है, एफ डबल डैश एक्स जब लेस देन जीरो होता है, निगेटिव में आता है, तो हमें पॉइंट ऑफ Maxima मिलता है। तो तीनों पॉइंट पर हमने चेक कर लिया। आप देखो हमने पहले ही ये, ये प्रिडिक्शन कर लिया था कि x बराबर माइनस पांच पर क्या मिलेगा, Maxima. देखो हमने पहले ही बता दिया था कि x बराबर माइनस पांच पर Maxima मिलेगा, तो देखो मिल गया। पर बोर्ड एग्जाम में आपको हर पॉइंट पर चेक करना होगा, ये मैनुअली आप नहीं बता सकते हो, मौखिक आप नहीं बता सकते हो, ओरली नहीं बता सकते हो, ये ऑब्जेक्टिव में कर सकते हो, पर आप ऐसा काम बोर्ड एग्जाम में मत करना जब आपको फाइव मार्क्स में या टू मार्क्स में आया हो। तो I hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो गया होगा और ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया होगा कि, आ, हमारा, आ, लगातार क्रिटिकल पॉइंट का कॉन्सेप्ट क्या है। तो चलिए इसको लिख देते हैं, इस कॉन्सेप्ट को लिख देते हैं। I hope आपने इनको नोट डाउन कर लिया होगा। तो ये यहां पर हम कॉन्सेप्ट को लिखते हैं बेटा, कॉन्सेप्ट को। कॉन्सेप्ट क्या है यहां पर, concept number one, if two or more than two continuous critical point, if two or more than two continuous critical point, then there is, then there is no two consecutive, मतलब लगातार, there is no two consecutive, consecutive maxima और Minima। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यही हुआ क्या कि अगर दो या दो से अधिक लगातार क्रिटिकल पॉइंट हो तो कभी भी दो लगातार यानी कॉन्जिक्यूटिव, दो लगातार टू कॉन्जिक्यूटिव Maxima या टू कॉन्जिक्यूटिव Minima कभी भी नहीं मिलेगा। Let us suppose कि ये हमारा फर्स्ट क्रिटिकल पॉइंट x1 हो गया, ये हमारा सेकंड क्रिटिकल पॉइंट x2 हो गया, ये हमारा third critical point x3 हो गया और ये हमारा फोर्थ क्रिटिकल पॉइंट x4 हो गया। सपोज कि इस पर हमें Maxima मिला, सपोज इस पर हमें Maxima मिला x1 पर, तो अगर ये चारों लगातार है x1 x2 x3, ये चारों क्रिटिकल पॉइंट अगर कंटिन्यूअस है तो फिर इस पर Minima मिलेगा, x two पर, और फिर x3 पर Minima मिलेगा, सॉरी Maxima मिलेगा, ये 100% सत्य है, और फिर इस पर x4 पर Minima मिलेगा। और अगर सपोज कि x1 पर Minima मिलता तो x2 पर Maxima मिलता, x3 पर Minima मिलता और x4 पर Maxima मिलता। तो ये बात हमेशा याद रखना कि अगर दो या दो से अधिक लगातार क्रिटिकल पॉइंट हो तो कभी भी दो लगातार Maxima या दो लगातार Minima नहीं मिलेगा। क्लियर है ये बात? क्लियर हो गया? चलिए ओके। अब इसका एक रफली अगर हम एक ग्राफ सोचें, इसका एक रफली ग्राफ सोचे बेटा, इसका एक रफली ग्राफ अगर हम सोचते हैं तो इस प्रकार का एक रफली ग्राफ आ सकता है। देखो कहां चला गया यार, इसका देखो, ये मैक्सिमम, ये मिनिमम, ये मैक्सिमम, ये मिनिमम, देख लो। अब जब एक से ज्यादा Maxima और एक से ज्यादा Minima होता है तो ऑब्वियस वो लोकल Maxima या लोकल Minima हो जाता है, तो लोकल वर्ड जुड़ जाता है। कौन सा वर्ड जुड़ जाता है? लोकल। तो इसमें बोलने वाली बात नहीं है, लोकल का हिंदी स्थानीय है, लोकल वर्ड जुड़ जाएगा। जब एक से ज्यादा लोक, एक से ज्यादा Maxima या एक से ज्यादा Minima हो तो ऑब्वियस सी बात है कि लोकल वर्ड उनके आगे जुड़ जाता है। तो ये आप स्क्रीनशॉट ले लो, और यहां भी आप देखना कि यहां पर हम लोकल Maxima की बात कर रहे हैं, यहां भी हमारा क्या जुड़ जाएगा, एक से ज्यादा Maxima या एक से ज्यादा Minima है तो यहां लोकल वर्ड आ जाएगा। तो local Maxima, local Minima and local Maxima. इसीलिए हमें क्वेश्चन में लोकल Maxima लोकल Minima पूछा था। देखो क्वेश्चन में हमें क्या पूछा था, लोकल Maxima लोकल Minima, क्योंकि वो जानता था कि एक से ज्यादा क्रिटिकल पॉइंट आने वाला है इस क्वेश्चन में, और जब एक से ज्यादा क्रिटिकल पॉइंट आने वाला है तो Maxima लोकल Maxima कहलाने लगेगा और Minima लोकल Minima कहलाने लगेगा। तो I hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो गया होगा बच्चों। अब हम लोग अगला क्वेश्चन करते हैं, चलिए, then pause the video and note it down. चलिए अब हम लोग एक और क्वेश्चन करते हैं। चलिए चलिए हम एक और क्वेश्चन करते हैं। ओके, चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं। टाइप वन का ही क्वेश्चन चल रहा है। ओके, चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं। Question number three.
वही है find maxima and minima, find maxima and minima of given function, of given function. Okay, चलिए क्या है फंक्शन दिया हुआ, f of x is equal to x cube plus x square plus x plus one. चलिए आपका सबसे पहला काम क्या होता है, आपका सबसे पहला काम क्या होता है बेटा, गिवन चीजों को लिखो। तो गिवन में क्या है, function f of x is equal to x cube plus x square plus x plus one. चलिए अब यहां देखो अगला स्टेप क्या होता है, एफ डैश एक्स निकालना। तो इसको डिफ्रेंशिएट करो, एक्स क्यू का differentiation three x square plus x square का differentiation two x plus x का डिफ्रेंशिएशन वन और वन का जीरो। अब यहां से क्रिटिकल पॉइंट निकालना है, तो क्रिटिकल पॉइंट को निकालने के लिए एफ डैश एक्स को जीरो के इक्वल करेंगे। चलिए तो क्रिटिकल पॉइंट को निकालने के लिए एफ डैश एक्स को जीरो करेंगे, तो एफ डैश एक्स क्या आ गया, three x square plus two x plus one is equal to zero. अब यहां तुम देख सकते हो बेटा, इनका परफेक्ट फैक्टर कभी भी नहीं निकलेगा, इसमें हमें श्रीधराचार्य फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा। इनको आप नहीं तोड़ सकते हो, इनको आप नहीं तोड़ सकते हो, आ, ये डायरेक्ट फैक्टर में नहीं टूटेगा, तो इस श्रीधराचार्य फॉर्मूला लगाना होगा। तो फॉर्मूला क्या होता है, हमारा फॉर्मूला होता है बेटा, हमारा फॉर्मूला होता है x बराबर minus b plus minus under root b square minus four a c divided by two a. ये आपने टेंथ क्लासेस में पढ़ा होगा, इसी को अप्लाई करेंगे हम लोग। चलिए तो ये हमारा क्या हो गया, ध्यान से देखना, ये हमारा, ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा ए हो गया, जानते हो ना, ये हमारा बी हो गया और ये हमारा सी हो गया। चलिए रख दीजिए, तो x बराबर क्या हो गया, माइनस माइनस बी, बी कितना हो गया टू, तो minus two plus minus under root b square, b कितना हो गया टू, तो टू का स्क्वायर फोर हो गया, minus four into a, a कितना हो गया थ्री, ए कितना हो गया थ्री, तो four into three, four into three, A कितना हो गया थ्री, फोर इंटू थ्री, और सी कितना हो गया वन, सी कितना हो गया वन, डिवाइडेड बाय टू ए, तो डिवाइडेड बाय टू इंटू थ्री। अब तुम देख सकते हो यहां पर देख सकते हो यहाँ पर कि x बराबर क्या आ गया, x बराबर आ गया हमारा minus two plus minus under root. अब देखो फोर माइनस चार तिया चार तिया बारह, बारह गुना एक बारह, डिवाइडेड बाय तीन दुना छः। अब यहाँ से तुम देख सकते हो x बराबर माइनस टू प्लस माइनस, अब तुम यहाँ देखो कि अंडर रूट के अंदर क्या आ गया, minus eight divided by six. और आप सब लोग जानते हो, हमने क्लास इलेवन में पढ़ाया है कि कभी भी स्क्वायर रूट के अंदर निगेटिव नहीं आ सकता है, अनडिफाइन हो जाएगा। कभी भी स्क्वायर रूट के अंदर निगेटिव वैल्यू हजम नहीं होता है, ये अनडिफाइन होता है। यानी square root is always non negative function, it is always a non negative function, यानी x is greater than equal to zero. Okay, ये निगेटिव कभी भी नहीं हो सकता है, तो ये अनडिफाइन होगा। स्क्वायर रूट के अंदर अनडिफाइन, स्क्वायर रूट के अंदर अगर कोई निगेटिव वैल्यू आ गया तो ये अनडिफाइन हो गया। देखो यहाँ पर स्क्वायर रूट के अंदर, वर्गमूल के अंदर माइनस आठ आ गया, इसका मतलब निगेटिव आ गया, इसका मतलब इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का हम रूट्स नहीं निकाल सकते हैं। इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का बच्चों, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का हम रूट्स नहीं निकाल सकते हैं, और अगर इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का रूट्स नहीं निकलेगा तो हमारा क्रिटिकल पॉइंट नहीं निकलेगा। तो हम यहां पर क्या बोलेंगे कि there is no critical point, there is no critical point, there is no critical point. और आप सभी लोग जानते हो बच्चों कि अगर किसी फंक्शन का क्रिटिकल पॉइंट नहीं मिलता है तो नो Maxima नो Minima, यानी क्रिटिकल पॉइंट नहीं मिलने का मतलब ना Maxima मिलेगा ना Minima मिलेगा, इसका मतलब वो मोनोटोनिक फंक्शन हो जाएगा, यानी या तो वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होंगे या फिर स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। तो no critical point, then no maxima and no minima. तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, नाइदर Maxima नॉर Minima. तो इसका सवाल, इसका आंसर हम क्या लिखेंगे, no, neither maxima nor minima, neither maxima nor minima. ना ही Maxima मिला ना ही Minima मिला, क्योंकि हमें क्रिटिकल पॉइंट ही नहीं मिला। क्रिटिकल पॉइंट क्यों नहीं मिला? क्योंकि क्रिटिकल पॉइंट को सोल्व करने में हमें स्क्वायर रूट के अंदर निगेटिव वैल्यू मिल गया जो कि अनडिफाइन हो गया, तो x को हम लोग कैलकुलेट ही नहीं कर पाए, और x calculate होता तो वही हमारा क्रिटिकल पॉइंट होता, इसलिए क्रिटिकल पॉइंट ही नहीं मिला। क्रिटिकल पॉइंट नहीं मिलने के कारण से हमारा Maxima Minima फाइंड नहीं हो पाया। देखो Maxima Minima तो हम तब फाइंड आउट कर पाएंगे ना जब क्रिटिकल पॉइंट मिलेगा, जब क्रिटिकल पॉइंट ही नहीं मिला तो Maxima और Minima नहीं मिला, नहीं मिलेगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, no maxima and no minima, या फिर आ, दोनों साइड हमने no maxima and no minima, no maxima and no minima, no maxima and no minima.
यानी ऐसे भी लिख सकते हो नाइदर Maxima नॉर Minima, ना ही Maxima मिला ना ही Minima मिला। इसका मतलब ये नॉन मोनोटोनिक फंक्शन नहीं रहे होंगे, ये स्ट्रिक्टली या तो डिक्रीजिंग फंक्शन रहे होंगे या फिर स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन रहे होंगे। ओके, तो तुम देख सकते हो बेटा ये जो हमारा फंक्शन आया है three x square plus two x plus one is equal to zero, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो आया है ये रियल रूट्स ना दे करके इमेजनरी रूट्स दे रहा है, इमेजनरी रूट्स दे रहा है। क्या दे रहा है? इमेजनरी रूट्स। यानी जो रियल रूट्स नहीं दे रहे हैं वो इमेजनरी रूट्स दे रहे हैं, तो ये इमेजनरी रूट्स दे रहा है। कौन सा रूट्स दे रहा है? इमेजनरी रूट्स। कैसे पता चला? ये आयोटा के फॉर्म में रिजल्ट देता। जैसे अंडर रूट माइनस आठ आया था ना, इनको हम लोग क्या लिख सकते थे? हम लोग इनको लिख सकते थे under root four in, uh, eight into eight into minus one minus under root eight into under root minus one, तो अंडर रूट माइनस वन का आई मतलब आयोटा और अंडर रूट एट का टू रूट टू, तो two root two root two iota. Iota क्या है? इमेजनरी रूट्स है, इमेजनरी नंबर है। तो इमेजनरी रूट्स को हम लोग दो पार्ट में इनको बांट देते हैं। एक हमारा, आ, या तो ये ऑलवेज पॉजिटिव होगा या फिर ये ऑलवेज निगेटिव होगा। अब ये ऑलवेज पॉजिटिव ऑलवेज निगेटिव कैसे होंगे? इनका लीडिंग कोएफिशिएंट अगर पॉजिटिव हुआ, ये इसका लीडिंग कोएफिशिएंट हो गया। अगर ये लीडिंग कोएफिशिएंट इनका पॉजिटिव हो गया तो लीडिंग कोएफिशिएंट तीन है, यानी ये पॉजिटिव ही तो है, तो ये स्ट्रिक्टली क्या होगा? ये ऑलवेज पॉजिटिव होगा, ये ऑलवेज पॉजिटिव है, ये ऑलवेज पॉजिटिव है, और ऑलवेज पॉजिटिव वाले फंक्शन मतलब ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग हो गया, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। इसीलिए बच्चों ये मोनोटोनो, मोनोटोनिक फंक्शन थे, इसीलिए इनका क्रिटिकल पॉइंट नहीं मिल पाया, इसीलिए इनका Maxima Minima नहीं निकल पाया। तो आप ये क्वेश्चन अच्छे से समझ गए होंगे, आई होप आपको ये क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो गया होगा। क्लियर है बच्चों? चलिए वीडियो पॉज करके आप लोग नोट कर लें, then pause the video and note it down. चलिए एक क्वेश्चन और ले रहे हैं हम, ओके, एक क्वेश्चन और ले रहे हैं, चलिए एक क्वेश्चन और ले रहे हैं, ओके। चलिए चलिए अगला question, question number four, question number four, question number five. चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव, देखो एक क्वेश्चन है, या क्वेश्चन नंबर फोर होगा ना, हाँ question number four, question number four वही है फाइंड Maxima इन Minima. अब डायरेक्टली रहे, एफ ऑफ एक्स दिया है ई पर पावर एक्स और हमें Maxima Minima फाइंड करने बोला है। Find Maxima and minima, find maxima and minima. चलिए सॉल्यूशन निकालिए। गिवन क्या है, f of x is equal to e पर पावर एक्स। अब सबसे पहला काम आपका क्या है, एफ डैश एक्स निकाला, तो ई पर पावर एक्स का डिफरेंशिएशन ई पर पावर एक्स। अगला, अगला स्टेप में हम क्रिटिकल पॉइंट निकालते हैं। क्रिटिकल पॉइंट निकालने के लिए एफ डैश एक्स को जीरो करेंगे। एफ डैश एक्स क्या मिला, ई पर पावर एक्स, तो ई पर पावर एक्स बराबर जीरो हो गया। अब यहां पर ध्यान से देखना बच्चों कि ये हमारा एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, ये हमारा क्या है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन होता है। ई पर पावर एक्स हमारा क्या होता है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन। और याद होगा एक्सपोनेंशियल फंक्शन ऑलवेज जीरो से बड़ा होता है, यानी ये हमेशा पॉजिटिव वैल्यू ही देता है, हमेशा ये जीरो से बड़ा वैल्यू ही देता है। तो जो फंक्शन जीरो से बड़ा वैल्यू हमेशा देता है वो क्या जीरो के इक्वल हो सकता है? नहीं, ये कदापि जीरो के इक्वल नहीं हो सकता है। तो ई पर power x is never is equal to zero, e पर power x is never equal to zero. तो जब ये ई पर पावर एक्स जीरो के इक्वल ही नहीं हो रहा है, जब ये ई पर पावर एक्स जीरो के इक्वल ही नहीं हो रहा है, तो फिर क्रिटिकल पॉइंट तो मिलेगा ही नहीं। क्रिटिकल पॉइंट तो तब मिलता ना बच्चों जब ई पर पावर एक्स जीरो के इक्वल होता, लेकिन ई पर पावर एक्स यानी एक्सपोनेंशियल फंक्शन का ये प्रॉपर्टीज है कि कभी भी ये निगेटिव वैल्यू नहीं देता है, ना ही ये जीरो देता है। ये हमेशा बच्चों, ये हमेशा जीरो से बड़ा वैल्यू देता है। याद करना क्लास इलेवेंथ में हमने एक्सपोनेंशियल फंक्शन का रेंज बताया था, याद करना रेंज, इनका रेंज क्या होता है, जीरो से इंफिनिटी के बीच, जीरो से इंफिनिटी के बीच यानी जीरो से बड़ा और इंफिनिटी से छोटा, और इनका डोमेन ऑल रियल नंबर होता है, इनका डोमेन ऑल रियल नंबर होता है। तो जब डोमेन ही, जब इसका रेंज ही जीरो से बड़ा हो रहा है तो क्या ये जीरो के इक्वल हो सकता है? नहीं। तो जब ई पर पावर एक्स जीरो के इक्वल ही नहीं हुआ तो क्या लिखेंगे, no critical point, critical point मिला ही नहीं, नो क्रिटिकल पॉइंट। और जब क्रिटिकल पॉइंट नहीं मिला तो no maxima and no minima, no maxima and no minima, no maxima and no minima. तो आई होप आपको ये क्वेश्चन भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। Then pause the video and note it down. चलिए एक क्वेश्चन और हम ले रहे हैं, एक क्वेश्चन और ले रहे हैं, ओके। चलिए चलिए क्वेश्चन और ले रहे हैं बेटा, एक क्वेश्चन और ले रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, एक फंक्शन दिया हुआ है f of x is equal to log x base e. अब यहां भी हमें पूछ रहा है find maxima and minima, find maxima and minima, find maxima and minima. Okay, चलिए तो सॉल्यूशन में क्या करेंगे, जो गिवन है उसको लिखेंगे। तो गिवन में क्या है बेटा, गिवन में हमारा एफ ऑफ एक्स है, f of x is equal to log x और बेस में नेचुरल बेस ई। अब हमारा सबसे पहला काम क्या होता है, एफ डैश एक्स निकालना। तो लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, बच्चा बच्चा जानता है वन बाई एक्स। चलिए तो लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन क्या हो गया, वन बाई एक्स। अब अगला काम क्या होता है, क्रिटिकल पॉइंट निकालना। क्या होता है, क्रिटिकल पॉइंट निकालना। क्रिटिकल पॉइंट कैसे निकालते हैं, एफ डैश एक्स को जीरो के इक्वल करते हैं। अब देख सकते हो एफ डैश एक्स जीरो के इक्वल करेंगे तो यहां पर एफ डैश एक्स क्या मिला, f dash x one by x. One by x को अगर हम जीरो के इक्वल करते हैं तो इस पर गौर करना बेटा, इस पर गौर करना। देखो वन बाई एक्स का वैल्यू कभी भी जीरो के इक्वल नहीं मिलेगा। आप एक्स का कोई भी वैल्यू डाल दो, आप एक्स का छोटा से छोटा वैल्यू डाल दो या आप एक्स का बड़ा से बड़ा वैल्यू डाल दो, वन बाई एक्स कभी भी जीरो के इक्वल नहीं हो पाएगा। ये हमेशा क्या है, ये, ये फॉल्स स्टेटमेंट है, दिस इज फॉल्स स्टेटमेंट। जैसे इस, इसके ऊपर वाला क्वेश्चन था, जैसे इसके ऊपर वाला क्वेश्चन क्या था बेटा, this is a false statement, ये हमारा फॉल्स स्टेटमेंट था। ई पर पावर एक्स जीरो के इक्वल कभी नहीं हो सकता है, यानी ये हमारा फॉल्स, फॉल्स स्टेटमेंट है, फॉल्स स्टेटमेंट था। ट्रू स्टेटमेंट क्या है, this is a true statement, this is a true statement, this is a true statement. Okay, चलिए this is a true statement. Okay, चलिए तो उसी तरीके से बच्चों ये वाला भी हमारा फॉल्स स्टेटमेंट है। वन बाई एक्स कभी भी जीरो के इक्वल नहीं आएगा, ये हमेशा फॉल्स स्टेटमेंट है। तो यहां पर one by x is not equal to zero होगा। तो जब वन बाई एक्स जीरो के इक्वल ही नहीं हो रहा है, इसका मतलब क्रिटिकल पॉइंट मिलेगा ही नहीं, no critical point, no critical point. और जब क्रिटिकल पॉइंट ही नहीं मिलेगा बेटा तो हमारा no maxima no minima, no maxima and no minima, ना ही Maxima मिलेगा और ना ही Minima मिलेगा। ओके बच्चों, तो आई होप आपको एक्सपोनेंशियल फंक्शन वाला भी क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो गया होगा और आपको लॉगरिथमिक फंक्शन वाला भी क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और हमने इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग वाले में भी बताया था कि exponential function always strictly increasing है। हम ये भी बोल सकते हैं ना बेटा, हम ये भी तो बोल सकते हैं ना कि सर ये तो जाहिर सी बात है कि y बराबर ई पर पावर x का ग्राफ कैसा बनता है, प्लॉट करो तो, तो इसका ग्राफ तो ऐसा बनता है ना सर, ये ऑलवेज क्या होंगे, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होंगे ना ये तो। अब आप ही बता दो सर, आप ही बताए हो कि स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन में कभी भी क्रिटिकल पॉइंट नहीं मिलेगा और जिसमें क्रिटिकल पॉइंट नहीं मिलेगा वो हमारा मोनोटोनिक फंक्शन होंगे। क्या होंगे? मोनोटोनिक फंक्शन। और मोनोटोनिक फंक्शन में हमारा Maxima Minima नहीं निकलता है, नो Maxima नो Minima. तो ये तो आप ही बताए थे सर। हाँ बच्चों, हम ही बताए थे, लेकिन हमने वहां पर ग्राफिकल अप्रोच में बताया था। इस बार हम लोग मेथड से बना रहे हैं इस चीज को, तो नो Maxima नो Minima. अब आप देखो लॉगरिथमिक फंक्शन को भी देख लो, इनका भी ग्राफ आप देखो, इनका भी ग्राफ आप देखो, y बराबर लॉग एक्स का ग्राफ, ये भी स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग ग्राफ होता है। इनका भी ग्राफ क्या होता है, ये हमारा ग्राफ किसका हो गया, ये हमारा ग्राफ लॉग एक्स का हो गया, और ये क्या है, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है। ये क्या है, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। यहां भी no critical point, no critical point, और नहीं क्रिटिकल पॉइंट नहीं है, इसका मतलब नो Maxima नो Minima. तो ये चीज तो हमने ग्राफिकल अप्रोच के टाइम पर ही बता दिया था, नो Maxima नो Minima. जिस फंक्शन का क्रिटिकल पॉइंट मिलेगा उसका Maxima Minima भी मिलेगा, जिस फंक्शन का क्रिटिकल पॉइंट नहीं मिलेगा उनका Maxima भी नहीं मिलेगा, Minima भी नहीं मिलेगा। ये बात तो आप जानते ही हो। तो no Maxima no Minima, clear हो गया। इसीलिए exponential function is always strictly increasing, that's why there is no critical point, that's why there is no Maxima and no Minima. And also uh, logarithmic function is also a strictly increasing function, then there is no critical point, then therefore there is no Maxima and no Minima. I hope आपको यहाँ पर इतना समझ में आ गया होगा। तो हमारा टाइप वन का क्वेश्चन क्लियर हो गया बच्चों। टाइप वन के, आ, टाइप वन में हमने आपको पांच छह सवाल करवा दिया, तो I hope आपको टाइप वन का सारा क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में टाइप टू का क्वेश्चन करेंगे। ओके बच्चों, तो एक दो क्वेश्चन हम आपको टाइप टू का क्वेश्चन करवाएंगे, उसके बाद टाइप थ्री, टाइप फोर, टाइप फाइव, इसी तरीके से आपका आगे बढ़ते जाएगा। हमने कल भी बताया था कि ये Maxima Minima चैप्टर बड़ा है, इसके अंदर आपको छह सात टाइप का क्वेश्चन मिलेगा। यहाँ पर आपको लैंग्वेज वाला भी क्वेश्चन मिलेगा, लैंग्वेज में लिखा हुआ क्वेश्चन मिलेगा, लैंग्वेज टाइप वाला भी क्वेश्चन मिलेगा। ये बात आप समझते हो। तो ये चैप्टर बड़ा है बच्चों, इसका कम से कम चार पांच लेक्चर तो पांच छह लेक्चर तो आएगा ही आएगा। अभी तक आज मेरा ये तीसरा लेक्चर है, ओके। तो ज्यादा बड़ा लेक्चर हम बनाना नहीं चाह रहे हैं पेन टाइप पे। और एक बात और हम आपको बता देना चाहते हैं कि ओनली मैथमेटिक्स का जो लेक्चर आएगा बेटा वो हमारा पेन टाइप पे लेक्चर आएगा, रिकॉर्डेड लेक्चर। और फिजिक्स और केमिस्ट्री का लाइव सेशन चलेगा हमारा बोर्ड के ऊपर। ये बात आप नोट कर लेना कि हमारा फिजिक्स का लाइव सेशन चलेगा बोर्ड के ऊपर और केमिस्ट्री का लाइव सेशन चलेगा बोर्ड के ऊपर, लेकिन मैथ का जो लाइव सेशन, मैथ का जो सेशन चलेगा वो रिकॉर्डेड सेशन चलेगा और वो भी पेन टाइप के ऊपर चलेगा। जिस प्रकार से आप अभी देख रहे हो उसी प्रकार से आगे भी मैथ्स का वीडियो आते जाएंगे। क्लियर है टॉपिक वाइज? तो I hope आपको यहां तक समझ में आ गया होगा। अब अगले सेशन में हम लोग अगले क्लास में टाइप टू का क्वेश्चन करेंगे, फिर टाइप थ्री का क्वेश्चन करेंगे। ओके, चलिए तो आज का लेक्चर यहीं पे खत्म होता है बच्चों। Bye, take care.